हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azim YouTube channel में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कायिक जनन। कायिक जनन वाले में ये अगला भाग होगा। पहले वाले भाग में हम लोगों ने देखा था कि उसमें प्राकृतिक कायिक जनन, आज वाले में हम लोग जानेंगे कृत्रिम कायिक जनन के बारे में। तो करते हैं शुरू। सबसे पहले प्राकृतिक कायिक जनन वाले में जाना था कि ये कायिक जनन जो है प्राकृतिक तौर पर होता है और कायिक भागों द्वारा होता है, जैसे जड़, तना और पत्तियों द्वारा। लेकिन इसमें हम लोग जानेंगे कि कायिक जनन मानव द्वारा जो कायिक जनन कराया जाएगा कृत्रिम तौर पे, उसे हम कहते हैं कृत्रिम कायिक जनन कहेंगे। और ये कुछ प्रकार के हैं। मानव जो है कृत्रिम कायिक जनन कराने के लिए कुछ पद्धतियों की उसने खोज की है जो निम्न निम्न टाइप के हैं। पहला है रोपण, दूसरा है कलम लगाना, दाब लगाना, गूटी लगाना और उसके बाद है शाखा बंधन। एक तरीका और है जिस जिसे कहते हैं उत्तक प्रवर्धन यानी टिश्यू कल्चर। ये क्रिया जो होती है मानव द्वारा तो होती है लेकिन प्रयोगशालाओं में। बाकी जो ये होती है क्रिया ये किसान अपने द्वारा स्वयं कर लेगा अपने ही बाग में। अब देखते हैं रोपण। रोपण को रोपण या पैबंद लगाना भी कहा गया, इसी को कहते हैं ग्राफ्टिंग। इसमें क्या होता है कि घटिया किस्म के पौधे के ऊपर अच्छे किस्म के पौधे की टहनी का रोपण करते हैं। यानी अगर कोई पौधा है, मान लीजिए अच्छा है उसका किस्म कोई, ये मान लीजिए ऐसे ये पौधा है, इसकी जड़ें हैं और ये अच्छा, इस टहनी को हम काट दें, एक नया उत्तम क्वालिटी का पौधा इसमें लाके लगा दें तो जो पौधा होगा वो उत्तम क्वालिटी का होगा। इस क्रिया को कहते हैं हम लोग रोपण कहते हैं या पैबंद लगाना। इसमें घटिया किस्म के पौधे पर अच्छे किस्म के पौधे का रोपण कहलाता क्या है, रोपण विधि है ये। यहाँ पे इसके प्रकार जो हैं वो तीन हैं। पहला है कशारोपण, विप ग्राफ्टिंग, ये वाला तरीका। इसमें क्या होता है कि उत्तम क्वालिटी का जो पौधा है उसे एक तिरछा ऐसे काट लेंगे, ठीक, और घटिया जो है इसमें का पौधा उसको भी तिरछा हम लोग काट लेते हैं और उन दोनों को आपस में हिला देते हैं। इससे क्या होती है, काटने से दोनों की अभी जो होती हैं कोशिकाएं होती हैं जीवित, सटा देते हैं और पट्टी द्वारा इसे बांध कर उसके बाहरी आवरण पे मोम चढ़ा देते हैं। मोम या चपड़ा या इस तरह का लाख वाली कोई चीज़ चढ़ा देते हैं जिससे उसके अंदर कोई भी संक्रमण न जाए। अब इससे होता क्या है कि यह धीरे धीरे इसमें से कोशिकाएं उससे आपस में जुड़ जाती हैं और एक नया पौधा बनता है, और वो नया पौधा जो बनेगा वो उत्तम क्वालिटी का होगा। यानी उत्तम क्वालिटी का पौधा हमेशा ऊपर रहेगा और घटिया वाला नीचे रहेगा। इस तरह से अगर कोई एक पेड़ भी अच्छे क्वालिटी का है तो उसके टहनियों को काट काट के अन्य पौधे पे, लेकिन उसी जाति का हो, जैसे आम, इसके द्वारा उगाते हैं आम। तो आम में करते क्या है कि आम में एक गुठली गाड़ देते हैं आम को, बड़ा हुआ आम का उत्तम क्वालिटी के टहनी उसी साइज का काट के उस पर जोड़ देते हैं और एक नया पौधा बनता है। तो वो पौधा उसका गुण उसी तरह का होगा जैसे वो बड़ा वाला पेड़ था जिसकी टहनी काटे थे हम और ऊपर लगाए थे। ऊपर जो लगेगा उसकी क्वालिटी उसी टाइप की होगी। दूसरा आता है स्फान रोपण। ये भी रोपण इसी तरह का होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, तिरछा न काट कर ऊपर वाला वी आकार का उठा हुआ और नीचे वाला गड्ढा ऐसे वी आकार का काटते हैं और उस पौधे को ऐसे लगा देते हैं। ऊपर उत्तम क्वालिटी का होगा पौधा, नीचे वाला घटिया है जो किस्म, उसमें टहनी को काट के उसी साइज का एक ही जाति का पौधा आपस में मिलाकर जोड़ देते हैं और बांधकर ऊपर मोम या लाख कोई ऐसी चीज़ चढ़ा देते हैं कि जिससे उनमें कवक एवं जीवाणुओं का संक्रमण न हो। तो इस तरह से वो पौधा के जो टिश्यू हैं आपस में उत्तक जो होते हैं, कोशिकाएं जुड़ जाती हैं और उनसे उनको पोषण मिलता है और एक नया पौधा बन जाता है। उसका गुण उसी तरह का होगा जो ऊपर रोपण किया गया है, चाहे वो पौधा जिस्म जिस किस्म का हो, लेकिन जाति एक ही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आम के ऊपर अमरूद गाड़ दें, ऐसा नहीं है रोपण कर दें, नहीं, केले के ऊपर पपीते को कर दें, ऐसा नहीं है। एक किस्म एक ही उसकी होनी चाहिए। तीसरा आता है कलिका रोपण, बड ग्राफ्टिंग कहते हैं इसमें। इसमें क्या होता है कि करते क्या है, जब उत्तम क्वालिटी का जब पौधा है जिसको हम चाहते हैं उगाना ज़्यादा से ज़्यादा, जब कलियां बाहर आती हैं तो कई ठे कलियों को काट लेते हैं। ये किसान एक करते नहीं है, करते हैं ज़्यादा ये काम। एक कली को लेंगे और उसमें से घटिया किस्म का जो पौधा है इस तरह, इसका यहाँ पे एक तिरछा काट लगा देते हैं और उस कली को ला के इसी में रोप देते हैं और इसको पट्टी से बांध देते हैं यहाँ वाला। और ये कली को पोषण जो है इस पेड़ से मिलता है और यहाँ से टहनी बन के बाहर आती है और इस हिस्से को काट देते हैं। इस तरह से जो ये टहनी आती है वो उत्तम क्वालिटी का होगा। इस तरह से इसे हम कहते हैं और रोपण कहते हैं। इस विधि द्वारा सबसे अधिक आम का रोपण होता है। जितने भी आज आप देखें हैं किस्म आम का होता है। मान लीजिए जैसे अगर कोई गुठली को हमने फेंक दिया, अब उससे आम आ रहा, हम नहीं जानने कि वो आम कैसा होगा, तो हमने किया क्या कि द, दशहरी वाले पेड़ का एक टहनी लिया जो अच्छा था, स्वस्थ था, उसको काट लिया, इसमें से कोई भी विधि अपना के, ठीक है, स्फान कलिका या या कशारोपण, इसको कर दीजिए, कशारोपण कर दीजिए इसको, कशारोपण, कोई भी तरीका अपना लिए। और उस जो हम पौधा पाए थे हमको नहीं था पता कि वो क्या है, लेकिन दशहरी वाले का टहनी काट के उसमें हमने लगा दिया। अब पौधा जो होगा वो दशहरी का ही होगा, उसी तरह का जैसा वो पौधा था, पेड़ है, ठीक है।
अगला है कलम लगाना, कटिंग कहते हैं इसको। कटिंग में देखिए क्या होता है, भूमि में पत्र कलिका युक्त पर्वों के टुकड़े को इस तरह से काटते हैं कि जिसमें पर्व हो और उनको ज़मीन के अंदर तिरछा गाड़ते हैं या लिटाते हैं और दबा देते हैं। इस विधि को कहते हैं कलम लगाना। तिरछा कलम की तरह काट के और उसको ज़मीन में बो दें या गाड़ दें अंदर। इस विधि द्वारा सबसे अधिक खेती होती है गन्ने की। गन्ने में इसी तरह पर्व को काटते हैं, एक एक पर्व, मान लीजिए ये वाला पर्व है, एक एक पर्व ये हो गया, इस तरह से है, एक पर्व ये हो गया, एक पर्व ये, अब इसको इसको काट देते हैं, ये वाला हिस्सा ज़मीन में गाड़ देते हैं। इससे क्या होगा, यहाँ से एक नया पौधा बाहर आता है। गुड़हल है, गुलाब है, अनानास है, नींबू है, संतरा है, इस इसी विधि द्वारा उगाए जाते हैं। कैसे? कलम द्वारा। अगला है दाब लगाना, लेयरिंग कहते हैं। इसमें क्या होता है कि एक कोई जो मातृ पौधा है उसकी एक टहनी को ऐसे नीचे ले आते हैं और उसको ज़मीन में लाकर गाड़ देते हैं और एक वही टहनी फिर बाहर निकाल देते हैं। यानी टहनी ऐसे आई और बाहर निकल गई, जो हिस्सा ज़मीन में दब गया उसी को गुल्ले से ठोक देते हैं, वो बाहर ना आए, और मिट्टी दबा देते हैं उसे। कुछ दिन बाद उसी टहनी से जड़ें आती हैं बाहर और ये वाली टहनी को काट देते हैं जो मातृ पौधे से जुड़ा हुआ है, और ये पौधा एक अलग टहनी जो है एक अलग पेड़ या पौधा बन जाता है। इसको कहते हैं दाब लगाना कहते हैं। इस विधि में क्या होता है, देखिए मातृ पौधे के शाखा को मिट्टी में दबाते हैं जिससे जड़ें निकलती हैं और शाखा एक पौधे के रूप में बन जाता है। जैसे बेला, चमेली और कनेर में इसी तरह से होते हैं। सबसे अच्छा इसका उदाहरण है बेला। बेला के एक डंठल को ज़मीन में गाड़ दीजिए, कुछ दिन बाद उससे जड़ें आती हैं बाहर और अलग अलग आप कर दीजिए। इसमें गूटी लगाना, गूटी में क्या होता है, इसमें क्या होता है, छाल को हटाकर खादयुक्त मिट्टी उस पर लगा देते हैं और लगातार उस पर नमी देते हैं, और जिस जगह से छाल हटाते हैं वहीं से जड़ें आती हैं बाहर और एक नए पौधे के रूप में होता है जन्म। इसमें देखिए क्या होता है, जान लीजिए। इसमें जैसे मान लीजिए एक डाली है, ये डाली में यहाँ से यहाँ छाल को हटा दिया जाता है, बचा क्या जाइलम वाला हिस्सा, इस पे खाद युक्त मिट्टी चढ़ा देते हैं और इसको बोरे से कपड़े से बांध देते हैं, और एक मटका होता है उससे एक धागा या पाइप लिया के यहाँ पे छोड़ देते हैं जिससे लगातार इसको नमी मिलती रहे, ये सूखे ना। महीनों दिन बाद इसमें क्या होता है, यहाँ ये जो जो छाल हटाया गया वहाँ से जड़ें आ जाती हैं बाहर, और इस टहनी से इसको काट लेते हैं और ये जड़ वाला एक जो है डाली जो है ये इसको अलग करके बो देते हैं, जिससे एक नया पौधा बन जाता है। इसको कहते क्या है, गूटी लगाना कहते हैं। ख़ास तौर से रबर का जो होता है पौधा इसी तरह बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। रबर की खेती इसी द्वारा होती है, गूटी लगाना द्वारा। शाखा बंधन, इसमें क्या दो शाखाओं को आपस में बांध देते हैं, एक पेड़ यहाँ एक पेड़ यहाँ है, ये उत्तम ये वाला घटिया, दोनों डालियों को आपस में छील कर यहाँ पे बांध देते हैं, दोनों उग रहे हैं। अब ये दोनों जुड़ जाते हैं, दोनों डालियाँ बन गई। अब हम चाहते हैं कि उत्तम वाला रहे, घटिया वाला ना रहे, घटिया वाला डाली को काट के हटा देते हैं, उत्तम वाला छोड़ देते हैं।
इस तरह से शाखा वाला दो शाखाओं को जोड़ देते हैं, लेकिन किस्म एक ही होनी चाहिए इसमें, इस तरह बनता है। एक अगला आता है उत्तक संवर्धन कहलाता है, टिश्यू कल्चर कहलाता है। इसमें उस पौधे के उत्तक को लेकर विशेष अनुकूल परिस्थिति वहां पर देकर कैलस का निर्माण करते हैं, यानी कली का, कलियों का जो निकलते हैं नए अंकुरित होते हैं, उनको निकाल निकाल के अलग अलग गमलों में पौधों में बोकर एक नए पौधे को जन्म दिया जाता है। ये कहलाता है उत्तक संवर्धन। ये केवल प्रयोगशाला में ही होता है, हमारे घरों में ये नहीं होगा। बाकी सब तो हम लोग चाहें तो अपने खेत में आराम से कर लेंगे, लेकिन ये नहीं होता है। उसके बाद ये था, तो इसके छः हैं विधियां हैं। एक है रोपण, कलम लगाना, दाब लगाना, गूटी लगाना, शाखा बंधन और उत्तक संवर्धन यानी टिश्यू कल्चर। ठीक है, अब बात आती है कि आखिर कृत्रिम संवर्धन या कृत्रिम कायिक संवर्धन या कृत्रिम कायिक जनन कराते क्यों हैं, इसके लाभ क्या हैं। तो सबसे पहला उत्तम जातियों का विकास, सबसे पहला फायदा कमाना इससे है कि बढ़िया किस्म का आम को उगाया जाए, अमरूद को उगाया जाए, सेब को उगाया जाए, जिससे हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा फायदा कमाया जाए। तो उत्तम जाति का विकास करना जिससे हम लोग फ़ायदा कमाएं। दूसरा, कठिनाई से बनने वाले बीजों के पौधे जैसे अंगूर, केला, अनानास, गन्ना का प्रवर्धन आराम से करते। अगर हम बीज बोएंगे, पौधा बनेगा, वो बड़ा बड़ा बन के फिर उससे कुछ बनेगा, डालियाँ बड़ी होगी। इससे अच्छा है कि हम तुरंत वो हिस्सा ही काट के बो दें और नया एगो पौधा बना लें। तो ये बहुत आसान होता है, बीज बनेगा फिर उसे बोएंगे, ये ज़्यादा आसान है। ठीक है, तो वहाँ के लिए कम समय के लिए भी है, कम समय में उत्पादन करना और शीघ्र फल को प्राप्त कर लेना, ये ये भी है। बागवानी में सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल होता है कि भाई कम समय दिया जाए और उत्पादन अधिक किया जाए, तो ये भी बहुत आसान है। और जो फल चाहें उसी को उगा लें हम, ये भी एक ही किस्म के पौधे का उत्पादन इसमें संभव होता है। इसीलिए हम जो किस्म चाह रहे हैं, चाहते हैं कि चौसा आम ही केवल हो, तो चौसा आम के उस किस्म को अन्य आमों के जो पौधे आ रहे हैं टहनियों से बांध बांध के और ये रोपण करके हम लोग, या जो भी तरीके हैं और रोपण वाला आम में है तो उस तरह से करा के अन्य हम पौधे बना लें, बहुत आसानी से हो जाएगा। यानी एक ही बाद, एक महीना बाद हज़ारों जो हैं पौधे तैयार हो जाते हैं काट काट के अलग अलग, तो बहुत आसानी होती है। अब इसकी हानियाँ क्या हैं? एक ही किस्म के पौधे को प्राथमिकता इसमें दी जाती है, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। लोग जो पौधा फ़ायदा दे रहा है उसी को हम लोग बोते हैं। इस तरह से देसी पौधे जो हैं उसको हम लोग इस्तेमाल अब करते नहीं हैं, तो ये यहाँ पे ये घाटा हुई है। दूसरा, हॉट स्पॉट का बनना।
होगा क्या, हमने जंगल को काट दिया, मूलभूत वहाँ के जो पौधे थे उनको हमने हटा दिया, बो दिया सब आम। तो जो पौधे वहाँ पे पेड़ थे, जो उस पे जीव सर्वाइव कर रहे थे, बढ़ रहे थे, वो हो गए ख़त्म, रह गया अब केवल आम। तो अब आम पे हर जीव रहेगा नहीं, तो वहाँ से बहुत सी जातियाँ, किस्म, घास, पौधे ख़त्म हो जाते हैं। मूलभूत जो वहाँ के होते हैं उसको कहते हैं हॉट स्पॉट एरिया, जहाँ पे मूलभूत जीव ख़त्म होने लगे और बाहर का कोई चीज़ आके वहाँ पे अतिक्रमण कर ले, उसको हॉट स्पॉट एरिया कहेंगे। देसी पौधों को हानि, वहाँ के जो देसी होते हैं पौधे जिनसे उस एरिया का इन्वायरमेंट बना हुआ है, उनको हानि होती है। इस तरह से वहाँ के इकोलॉजी को नुकसान होता है इससे, इसका ये भी घाटा है, ठीक है। तो ये इसके लाभ थे कायिक जनन में, प्राकृतिक कायिक जनन जान लिए थे। अब ये हम लोग जाने हैं कौन, कृत्रिम कायिक जनन क्या है, कितने टाइप के हैं, लाभ और हानियाँ हम लोगों ने जान लिया। इससे परीक्षा में सवाल आते हैं कि कलम लगाने में कौन कौन से इस्तेमाल होते हैं, तो गन्ना एवं गुलाब परीक्षा में आया हुआ है। रोपण क्या है, ये सब क्या पूछता है कि कृत्रिम कायिक जनन का उदाहरण कौन सा है, तो दाब लगाना, कलम, रोपण, ये सब इसके उदाहरण है। और पूछता है किससे कौन कौन सा है, प्रयोगशाला में ये होता है, ये भी आया हुआ है। तो इससे ये इतना टेढ़ा तो सब्जेक्ट नहीं है, चैप्टर नहीं है, लेकिन इससे कुछ सवाल आए थे इसलिए मैंने इस पर बना ही दिया। और ये कक्षा दस आपको एन की जो बुक है उसमें आपको ये मिलता है, ठीक है। ये चैप्टर भी है, कोर्स में ये है, इसलिए इसको पढ़ाना ज़रूरी था। तो अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो इसे करिएगा लाइक, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो करिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर हम एक अगले video में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।